नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्ण। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ दोस्तों खुश होंगे, सुखी होंगे, संपन्न होंगे। दोस्तों एक आवश्यक सूचना मैं आपको दे दूं कि अभी हमने अपना ज्वाइन बटन शुरू कर दिया है। तो जो भी मेरे व्यूवर्स हैं, मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, जिन्हें ये ज़रूरी लगता है कि नहीं मुझे बहुत ही अर्जेंट है मैम से बात करना, जिनकी भी प्रॉब्लम काफ़ी सीरियस हो और जिन्हें एनी टाइम बात करने की इच्छा होती है, ज़रूरत लगती है, तो ऐसे मेंबर्स अपना ज्वाइन बटन शुरू कर सकते हैं। ज्वाइन बटन शुरू करते के साथ ही आपको एक स्पेशल नंबर दिया जाएगा जिस पर आप मुझसे बात कर सकते हैं, चैटिंग कर सकते हैं और आपके जो भी प्रश्न होंगे उनके उत्तर देती हुई आपको एक वीडियो भी प्रोवाइड की जाएगी वीक में या दस दिन में एक बार। ओके, तो जिनकी भी इच्छा है ज्वाइन बटन शुरू करने की, वे शुरू कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों जो भी मेंबर्स ऐसे हैं जो ज्वाइन बटन शुरू नहीं कर सकते हैं तो उन्हें निराश होने की आवश्यकता नहीं है। दोस्तों निःशुल्क सेवा का जो मैंने नंबर दे रखा दे रखा है, आप उस पर मुझसे कांटेक्ट करने की कोशिश करें। हो सकता है उसमें कुछ समय लगेगा आपको मुझसे बात करने में, लेकिन बात आपसे होगी अवश्य, ये बात पक्की है। काफ़ी मेंबर्स ये कहते हैं दोस्तों कि मैं एक महीने से आपको कॉल कर रहा था, कॉल कर रही थी, लेकिन आपका कॉल नहीं लगता है, कॉल कोई उठाता नहीं है। जब कॉल लगाते हैं उस समय भी कॉल काफ़ी लंबे टाइम के लिए डिले हो जाता है। तो दोस्तों इसमें इतने कॉल आते हैं कि उसको कुछ समय के लिए छोड़ ही देना पड़ता है। कभी-कभी फ़ोन को बंद भी करना पड़ता है दोस्तों, क्योंकि फ़ोन हैंग हो जाते हैं। कॉल्स की मात्रा बहुत ज़्यादा है, इसके लिए काफ़ी तकलीफ़ें हो रही हैं, तो उसको आपको बियर करना पड़ेगा। जब भी आपका नंबर आएगा तब आपसे बात ज़रूर होगी, ठीक है। आज दोस्तों मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया उपाय बताने जा रही हूँ। अभी इन दिनों आप इस उपाय को कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों आप सब जानते हैं कि झाड़ू माता लक्ष्मी का ही स्वरूप होता है। जो भी चीज़ वस्तु आपके घर की गंदगी को दूर करती है, आपके घर की दरिद्रता को दूर करती है दोस्तों, वो सभी लक्ष्मी का रूप होता है, आपके लिए आशीर्वाद समान होता है। अभी दोस्तों आपने देखा होगा कि झाड़ुएं बनवाई जाती हैं, तैयार तो मिलती ही हैं, लेकिन अभी लेडीज़ काफ़ी जहाँ पर झाड़ू बनती है दुकानों में जाकर के झाड़ू बनवाते हैं। तो मैं आपसे बाय प्रेशर कहूँगी कि आप जब झाड़ू बनवाने जाती हैं तो जो पॉलीथीन होती है जिससे झाड़ू लपेटी जाती है, आप उस पॉलीथीन का दोस्तों या तो रेड कलर पसंद करें या बिल्कुल वाइट कलर पसंद करें। आप दुकानदार से बोलें कि इन्हीं दो कलर्स में से कोई भी एक कलर या दोनों कलर को मिक्स करके झाड़ू को बांधी जाए।
रेड या वाइट पॉलीथीन से बंधी हुई झाड़ू दोस्तों आपके लिए काफ़ी शुभ प्रदान होगी, आपके लिए काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको मतलब देगी। आपके घर में लक्ष्मी आती रहेगी यदि आपका झाड़ू इन दो में से कोई एक कलर का होता है। इसके सिवाय दोस्तों आप रेड या वाइट कलर का धागा भी झाड़ू में लपेट सकते हैं, बांध सकते हैं। और दोस्तों मैं बताऊं, वाइट मोती या रेड मोती दोनों में से कोई एक मोती या दोनों ही मोती एक एक आप झाड़ू में लपेट करके रखें, झाड़ू में बांध करके रखें। और ये क्रिया दोस्तों आपको करना है शुक्रवार के दिन। झाड़ू भी यदि आप बंधवाते हैं तो शुक्रवार के दिन बंधवाएं दोस्तों। जो भी तीनों चीज़ें मैंने बताई हैं, या तो आप वाइट पॉलीथीन या फिर वाइट या रेड धागा या फिर मोती अपने झाड़ू में अवश्य ही बांध करके रखें। और दोस्तों मैं बताऊं, झाड़ू के ऊपर शुक्रवार के दिन, हर शुक्रवार के दिन, पूनम के दिन, तेरस के दिन आप गुलाब का इत्र या गुलाब का परफ्यूम छांट करके रखें और छांटते ही रहे। मैं बोलती हूँ हर शुक्रवार, पूनम या तेरस के दिन आप इस इत्र को अवश्य ही झाड़ू पर छांटें। आप खुद दोस्तों रिजल्ट देखेंगे कितना पावरफुल आता है। और ये जो टोटका दोस्तों मैं आपको बता रही हूँ, ये काफ़ी काफ़ी जाना माना टोटका है। ये बिल्कुल इतना भी गहन नहीं है, इतना भी रहस्यमय नहीं है, छुपा नहीं है कि आपको पता ना हो, लेकिन जिन्हें नहीं पता है उनके लिए ये कार्य कर लेना बहुत ही अच्छा रहेगा, बहुत ही शुभ रहेगा। और इसके साथ दोस्तों मैं आपको ये भी बता दूँ कि झाड़ू दिन में कभी भी, काफ़ी लोगों को मैंने देखा है दोस्तों बंगलोज़ में बाहर, जब मैं खुद देखती हूँ दोस्तों, हम बाहर खड़े होते हैं, कितनी बार बाहर निकल कर खड़े हैं तो दूसरे बंगलोज़ में लेडीज़ झाड़ू लगाने के बाद या मेड जब झाड़ू लगाती है तो बाहर की जो कंपाउंड है, कंपाउंड के वॉल के ऊपर झाड़ू रखा हुआ मैंने देखा है। तो ये गलत है दोस्तों। दिन भर कोई भी पब्लिक आती जाती है तो वो आपके झाड़ू देखती है, झाड़ू और चप्पल है स्पेशली, स्पेशली दो चीज़ें मैं मैं हमेशा देखती हूँ दोस्तों कि हमारे बंगलोज़ के सामने जो बंगलोज़ है उसमें भी जो लेडीज़ से झाड़ू लगाने के बाद में उनकी जो मेड्स है वो वॉल के ऊपर झाड़ू को रख देना और उतरी हुई चप्पलें रखना, तो ये दोस्तों मैं आपको बताऊँ ये बहुत ही गलत बात है, दरिद्रता की निशानी है। और झाड़ू को हमेशा दिन में दोस्तों छुपा करके रखनी चाहिए। झाड़ू हमेशा दिया बत्ती के समय ही आपको ओपनली बाहर रखना चाहिए, मतलब कि मेन हॉल में रखना चाहिए जहाँ सभी उसे देख सके। दिन में जितना आप उसे छुपा कर रखोगे आपके घर की लक्ष्मी उतनी ही दोस्तों गुप्त रूप से और सुरक्षित रहेगी। आपके घर में लक्ष्मी पर जो नज़र लग जाती है, काफ़ी दोस्तों मैंने टोने टोटके के ऐसे वीडियोस डाल रखे हैं जहां आपके अगर लक्ष्मी को नज़र लग गई है, किसी की बुरी हाय लग गई है, तो उसको उतारने के भी तिजोरी में कैसे कैसे धूप दीप दिखाने हैं, ये भी मैंने वीडियोस बना रखी है। तो झाड़ू को भी दोस्तों कभी भी दिन में ऐसे ओपन जगह पर ना रखें जहाँ सभी की नज़र पड़ती हो।
ठीक है, दिन में हमेशा झाड़ू को छिपा करके रखें। और ये दो चीज़ें दोस्तों, हमेशा वाइट एंड रेड कलर का मोती या वाइट एंड रेड कलर की धागे और वाइट एंड रेड कलर का पॉलीथीन आप झाड़ू में लपेट करके अवश्य ही रखें। और इत्र दोस्तों गुलाब का ही आप छांटना पसंद करें, जिससे माता लक्ष्मी सदैव आप पर प्रसन्न बनी रहेंगी। तो करते रहें दोस्तों, ये सब कुछ करने में कहीं कोई तकलीफ पड़ती है तो पूछिए अवश्य। करते रहें, खुश रहें। जय श्री कृष्ण।